Hello everyone, welcome to my channel students. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Gravitation में एनर्जी ऑफ Satellite और उसके साथ बाइंडिंग एनर्जी। तो हमने टाइम पीरियड पढ़ लिया है, अब हमारे पास नंबर आया है एनर्जी निकालने का, Satellite की एनर्जी, और फिर हम उसकी बाइंडिंग एनर्जी को फाइंड करेंगे, ये पता लगाएंगे स्टूडेंट। रही बात इनके नोट्स की, तो मैंने आपको ऑलरेडी डिलीवर कर दी, उन्हें डाउनलोड कर लीजिए क्योंकि लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जिससे आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें क्योंकि लगातार video आपको मिलने वाले हैं। देखते हैं हमारा आज का लेक्चर शेड्यूल क्या है। आज का हमारा लेक्चर लेक्चर 19, जिसमें हम पढ़ेंगे एनर्जी ऑफ Satellite और बाइंडिंग एनर्जी। इसको समझने के लिए थोड़े से प्रीवियस लेक्चर्स को पढ़ने की जरूरत है, उन्हें नहीं पढ़ा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाकर तुरंत पढ़ें ताकि आपको ये अगला लेक्चर समझ में आ सके। स्टूडेंट, देखते हैं एनर्जी ऑफ Satellite क्या होता है। स्टूडेंट्स, हर किसी Satellite में दो प्रकार की एनर्जी प्रेजेंट होती है, एक होती है पोटेंशियल एनर्जी और दूसरी होती है काइनेटिक एनर्जी। और पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी को हम सम ले लें, उन दोनों का प्लस कर दें, तो उन दोनों को प्लस करने से जो एनर्जी बनती है, जो एनर्जी हमें मिलती है, वही एनर्जी Satellite एनर्जी कहलाती है स्टूडेंट। और वही सारी बातें यहाँ पर मेंशन की हुई। और हमने पोटेंशियल एनर्जी पहले फाइंड कर ली थी minus G M M upon R. हमको पिछले फैक्टर से याद रखना है स्टूडेंट्स, नहीं है तो पिछले वीडियोस देखें, पिछले लेक्चर्स को देखें ताकि आपको ये सब चीज़ें समझ में आ सके। नहीं तो डायरेक्ट खोलेंगे तो कहाँ से आया ये पॉइंट्स हमारे ब्रेन में स्ट्राइक करेगा स्टूडेंट्स। देखते हैं वही बातें मैंने जो आपको बताई है। The sum of potential energy and kinetic energy of satellite is known as total energy of satellite. Total energy of satellite किसके इक्वल होती है? काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के सम के इक्वल होती है। Potential energy due to gravitational force between earth and satellite. देखिए, मैं यहाँ बात आपको बता दूं कि Satellite जो होता है अर्थ के आसपास रिवॉल्व कर रहा है और Gravitation उसे बैलेंस कर रहा है किससे? सेंट्रिपेटल फोर्स है। तो जो Gravitation के कारण जो एनर्जी इसके अंदर आ रही है वो कौन सी है? पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन वो रिवॉल्व कर रहा है अपने ऑर्बिट में, उसके रिवॉल्व करने से जो एनर्जी इसके अंदर प्रोड्यूस हो रही है वो होती है काइनेटिक एनर्जी। तो ये दो एनर्जी मैंने आपको बता दी कौन सी एनर्जी किसके कारण होती है। फिर एक बार सुन लीजिए, Gravitation फोर्स जो Satellite और अर्थ के बीच में लग रहा है उसके कारण उसके पोटेंशियल एनर्जी बनती है, और जो अपनी ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है वो Satellite अर्थ के आसपास, उसके रिवॉल्व करने से उसकी वेलोसिटी के कारण जो एनर्जी आती है वो कहलाती है काइनेटिक एनर्जी। सो हमने यहाँ ये दोनों पॉइंट मेंशन कर दिए students. Let radius of earth be R and mass be M. Mass of satellite is small m which revolving around the earth in circular path orbit R radius. उस तो ये सारे फैक्टर्स तो पुराने हैं, आपको दिमाग में भी होंगे, यहाँ लिख दिए। और potential energy of satellite U equal to minus G M M upon R. ये मैंने इसलिए लिख के दिया स्टूडेंट्स की ये बातें सब मैं पहले पढ़ा चुका हूँ आपको, आपको उन्हें देखना चाहिए ताकि आपको ये पॉइंट समझ में आ जाए, इससे टाइम भी बचेगा और हम आगे जल्दी बढ़ पाएंगे। If V zero be the orbital velocity of rocket then kinetic energy. हाँ, आप काइनेटिक एनर्जी की बात कर लेते हैं, काइनेटिक एनर्जी हम निकाल के देख लेते हैं स्टूडेंट्स। तो काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी तो हमारे पास ऑलरेडी आ चुकी है, तो पोटेंशियल एनर्जी आपको मैंने बता दी है, ये देखो पोटेंशियल एनर्जी है। तो अब काइनेटिक एनर्जी हम निकालते हैं, तो काइनेटिक एनर्जी हम जानते हैं K E equal to one upon two M V square, और वी के प्लेस पे हम लिख देंगे वी जीरो, क्योंकि ऑर्बिटल वेलोसिटी वी ओ होती है, तो वो हम यहाँ पुट कर देते हैं। तो kinetic energy is equal to one upon two M V zero square या वी ओ स्क्वायर भी कह सकते हैं। अब यहाँ पे हमें पता है, मैंने आपको पहले बताया स्टूडेंट कि ये स्टेप मैं अगले पेज पर लिख लेता हूँ ताकि आपको मैं अच्छे समझा सकूँ। देखिए K E equal to one upon two M V O square. Student यहाँ फिर वो याद दिलाना चाहता हूँ आपको, वो गलती होती है और होती रहेगी, स्टूडेंट कॉमनली इस बात गलती करते हैं। अब देखिए यहाँ वी ज़ीरो की वैल्यू हमें दिख रही है, वी ज़ीरो की वैल्यू क्या होना चाहिए, तो वी ज़ीरो की वैल्यू हमने पिछली स्टेप में फाइंड की थी under root G R square upon R plus H. वो काय में यूज़ की थी हमने जब Satellite की हम रिवोल्यूशन पीरियड निकाल रहे थे तब, और आज हम निकाल रहे हैं Satellite का जो है टाइम पीरियड। क्या निकाल रहे हैं हम, Satellite टाइम पीरियड नहीं निकाल रहे हैं, Satellite की एनर्जी निकाल रहे हैं। तो एनर्जी निकालने के लिए हमें जो वी ज़ीरो की वैल्यू निकालना है वो हम अलग लेंगे, वो होगी capital G M upon R. देखिए फिर मैं आपसे कह दूं कि दोनों जगह मैंने वी ज़ीरो की वैल्यू अलग ली है, फिर दिमाग में क्रैश करता कि सर ये दूसरी वैल्यू क्यों, ये अलग क्यों है। अरे भाई ये ऑर्बिटल वेलोसिटी की वैल्यू है, उसके डेरिवेशन में बीच की स्टेप्स हैं जिनको आप देखेंगे तो आपको ये वैल्यूज़ मिलती रहेगी। बस आपको याद रखना है कि कौन सी वैल्यू कहाँ पे पुट करना है। अब देखिए मैं ये वैल्यू यहाँ पुट कर देता हूँ। सो मैं लिख देता हूँ putting value of V O square. तो यहाँ पे हम वैल्यू रखते हैं K E equal to one upon two, यहाँ हम वैल्यू रख रहे हैं केवल वी ओ की, तो मैं यहाँ वी ओ आपको बताता हूँ, ये वी ओ की वैल्यू है। तो ये मिल रही है हमको यहाँ पर इस तरह से, एम तो अपनी जगह पे रखा हमने, और वी ज़ीरो के प्लेस पे हम ब्रैकेट लगा लेते हैं, अंडर रूट लगा देते हैं, जी एम अपॉन आर, ये स्क्वायर कर देते हैं क्योंकि स्क्वायर ऑलरेडी इस पर फार्मूले पे लगा हुआ है। तो काइनेटिक एनर्जी जो हमें मिलेगी वो क्या मिल रही है, वन अपॉन टू एम, ये रूट स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, तो स्क्वायर से रूट कैंसिल करके दिखा भी देता हूँ मैं आपको ताकि आपको समझ में आ जाए, स्क्वायर से रूट ये कैंसिल हुआ। अब हमारे पास क्या बचा स्टूडेंट्स, वो देखें आप, वो बचा जी एम अपॉन आर. यदि हम इसको सिंप्लीफाई कर लें, केवल मल्टीप्लाई करें न्यूमरेटर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर, तो G M M upon two R, ये हमारी काइनेटिक एनर्जी आ गई यहाँ पे। अब ये हमने क्या कहा था कि Satellite की एनर्जी क्या है, sum of potential energy and kinetic energy. अब हम Satellite एनर्जी निकाल देते हैं यहाँ से। देखिए, so satellite energy is equal to potential energy plus kinetic energy. अब मैं यहाँ Satellite एनर्जी को पोटेंशियल एनर्जी मैंने आपको पीछे लिख के बताया कि G M M upon R होता है, प्लस अभी हमने काइनेटिक एनर्जी निकाल ली, काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू, काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं तो वो होती है G M M upon two R. Student बहुत सिंपल स्टेप है, एल्जेब्रा है, टू आर एलसीएम ले लेंगे हम, आर से आर कैंसिल, टू का ऊपर मल्टीप्लाई होगा, minus two minus two G M M plus two R से two R cancel, G M M. यदि इसको कैलकुलेट करते हैं तो वो क्या हो जाता है स्टूडेंट, देखिए आप, Satellite energy is equal to minus G M M upon two R, minus G M M upon two R. ये स्टूडेंट्स हमारा फार्मूला आ गया। आपने देखा कि हमने इसको इस Satellite एनर्जी को किस तरह से निकाला। Satellite एनर्जी के लिए हमने वैल्यू पुट की थी और वैल्यू पुट करने के बाद बस इतना जरूर ध्यान दीजिए कि वी ओ की वैल्यू हमें अलग अलग प्लेस पर टाइम पीरियड में अलग वैल्यू रखना है और एनर्जी वाले में अलग वैल्यू रखना है। तो देखिए इस तरह से हमारे पास ये फार्मूला आ जाता है Satellite एनर्जी का। ये Satellite एनर्जी की वैल्यू है स्टूडेंट्स और यही हमारा मेन डेरिवेशन है। तो चलिए ये आपको समझ में आ गया किस तरीके से करना है। अब हम देखते हैं अगले पॉइंट को, वो है बाइंडिंग एनर्जी। बाइंडिंग एनर्जी भी देख लेते हैं स्टूडेंट्स। बाइंडिंग एनर्जी क्या है? देखिए टोटल एनर्जी काइनेटिक और पोटेंशियल है हमारी Satellite की एनर्जी, और बाइंडिंग एनर्जी कुछ ऐसी एनर्जी है जो उसे अपनी ऑर्बिटल से बाहर निकाल देगी। देखिए हम पढ़ते हैं इसको। देखिए तो total energy is required, total energy required हो for satellite to leave its orbit. अपनी ऑर्बिटल को छोड़ने के लिए, Satellite को अपनी ऑर्बिटल से छोड़कर इनफाइनाइट तक चले जाने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वही क्या होती है, बाइंडिंग एनर्जी होती है। Orbit around the earth and escape to infinite is called binding energy. वो एनर्जी जो Satellite को अपनी रिवोल्यूशन ऑर्बिट से बाहर निकाल कर इनफाइनाइट तक ले जाने के लिए ज़रूरी होती है, रिक्वायर्ड होती है, उसे हम क्या कहते हैं, बाइंडिंग एनर्जी कहते हैं। अब हम ये तो जानते हैं कि total energy of satellite is minus G M M upon two R, जो भी हमने पिछले पॉइंट में निकाली। इस पॉइंट में अब ये एनर्जी हमने निकली हुई, लेकिन हम ये कहें कि इसमें हम two G M M upon two R energy satellite को प्रोवाइड करा दें कहीं एक्सटर्नल सोर्स से, तो वो टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी? ये हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, ये उसकी खुद की एनर्जी है, हम प्रोवाइड करा रहे हैं। If the energy G M M upon two R is given to satellite then it's total energy. तो ये minus G M M upon R two R वैसे रखा और ये हमने प्रोवाइड की, वो इसमें हमने प्लस कर दी, तो दोनों प्लस माइनस कैंसिल हो गए, इक्वल टू जीरो हो गए। So it is clear the total energy is zero due to which satellite leaves its orbit and move to infinite. यानी कोई भी Satellite अपनी ऑर्बिट को छोड़कर इनफाइनाइट की ओर मूव कर जाता है तो उसकी टोटल एनर्जी क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। और यही हमारे, हम उस एनर्जी को डिफाइन कर पाए तो हमारी बाइंडिंग एनर्जी जीरो नहीं बताएंगे हम। बाइंडिंग एनर्जी जो हमने उसे दी है वो एनर्जी है, तो हमने कितनी दी थी उसे, हमने उसको दी थी ये वैल्यू, यानी इस प्रकार से बाइंडिंग एनर्जी ऑफ Satellite क्या होगी, G M M upon two R. ये छोटा सा पॉइंट भी इसके साथ ऐड किया जाता है स्टूडेंट, तो इसको प्रैक्टिस कर लीजिए, प्रैक्टिस कर लेंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा। और पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed and good bye.